पौराणिक काल में महान rishi kandu हुआ करते थे, जिनका आश्रम गोमती नदी के तट पर था। rishi kandu घोर तपस्वी थे। rishi को तपस्या में लीन देखकर devraj indra हमेशा की तरह घबरा गए। उन्हें यह डर सताने लगा कि कहीं rishi kandu उनका स्वर्ग ना छीन ले। इसी डर के परिणाम स्वरूप इंद्र ने rishi kandu की तपस्या भंग करने के लिए pramlocha नाम की apsara को पृथ्वीलोक पर भेजने का निश्चय किया। एक संध्या नृत्य के बाद इंद्र ने pramlocha को अपने पास बुलाया, फिर उसे अपनी सारी योजना बताई। बिना कोई सवाल किए pramlocha इंद्र की योजना के मुताबिक पृथ्वीलोक के लिए प्रस्थान कर गई। पृथ्वीलोक पर pramlocha सीधे वहां पहुंची जहां rishi kandu तपस्या में लीन है। फिर pramlocha अपनी शरारतों से rishi kandu का ध्यान तोड़ने की कोशिश करने लगी। उसके बाद जैसे ही rishi की नज़र pramlocha पर पड़ी और वे उसके रूप और सौंदर्य को देखकर उस पर मोहित हो गए। और उसके बाद rishi kandu pramlocha के सौंदर्य में इतना खो गए कि उन्हें भोग विलास करते हुए 100 वर्ष बीत गए थे। तब pramlocha rishi से कहती है, हे rishi, अब मैं स्वर्गलोक वापस जाना चाहती हूँ, इसलिए अब आप मुझे आज्ञा दीजिए। apsara के मुख से जाने की बात सुनकर rishi उदास हो जाते हैं और कहते हैं, हे देवी, अभी थोड़े दिन और रुक जाती तो अच्छा होता। rishi को उदास देखकर apsara पृथ्वीलोक पर और रुकने के लिए मान जाती है। फिर उसी प्रकार rishi kandu को भोग विलास करते हुए 100 वर्ष और हो जाते हैं। फिर एक दिन pramlocha rishi से कहती है, मुनि, मुझे पृथ्वीलोक पर आए बहुत समय हो गया है, अब मुझे स्वर्गलोक जाने की आज्ञा दें। rishi kandu pramlocha की बात सुनकर फिर उदास हो जाते हैं और कहते हैं, हे देवी, अभी कुछ समय और रुक जाओ, फिर चले जाना। इसी तरह कई सौ वर्ष बीत गए और जब भी apsara स्वर्गलोक जाने की बात rishi से कहती और वो किसी न किसी तरह उसे मना लेते। वो apsara rishi के श्राप से भी डर रही थी कि कहीं क्रोध में आकर rishi kandu उन्हें श्राप न दे दें। उधर महर्षि के काम वासना में लिप्त होने से apsara के प्रति उनका प्रेम नित्य बढ़ता ही जा रहा था। तपस्या पूजा पाठ का त्याग कर रात दिन rishi kandu भोग विलास में डूबे रहते। फिर एक दिन अचानक rishi kandu बड़ी तेजी से अपनी कुटिया से निकले। तभी pramlocha उनके पास आई और पूछती है, हे मुनि, आप कहाँ जा रहे हैं? तब rishi kandu ने कहा, हे भद्रे, दिन अस्त हो चुका है, अतः मैं संध्या उपासना करने जा रहा हूँ। अगर ऐसा नहीं किया तो मेरा धर्म नष्ट हो जाएगा। यह सुनकर pramlocha मुस्कुराए बिना रह न सकी और बोली, हे सब वेदों के ज्ञाता, इतने वर्षों में क्या पहली बार आज सूर्यास्त हुआ है? जो संध्या वंदन नहीं करेंगे तो आपका धर्म नष्ट हो जाएगा। मैं तो आपसे जब से मिली हूँ तब से आपने कभी संध्या वंदन किया ही नहीं है। apsara के ऐसे वचन सुनकर rishi kandu बोले, हे भद्रे, नदी के इस सुंदर तट पर आज सवेरे ही तो तुम आई हो। मुझे भली भांति स्मरण है, मैंने आज ही तुमको अपने आश्रम में प्रवेश करते देखा था। अतः अब दिन के समाप्त होने पर संध्या काल हुआ है। मुझे तो लगता है कि तुम मेरा उपहास कर रही हो। तब pramlocha ने rishi से कहा, हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, आपका यह कथन सत्य है कि मैं आपके आश्रम में सवेरे ही आई हूँ, परंतु आज नहीं। जिस सुबह मैं आई थी उस समय को तो कई सौ वर्ष बीत चुके हैं।
यह सुनकर महर्षि कंडु घबरा गए और बोले, हे सुंदरी, तुझे मेरे साथ रमण करते हुए कितना समय बीत चुका है? तब pramlocha ने बताया कि आपको मेरे साथ रमण करते हुए 907 वर्ष 6 महीने और 3 दिन हो चुके हैं। यह सुनकर rishi kandu हैरान हो गए और बोले, हे प्रिय, क्या तुम सत्य कह रही हो या फिर मेरे साथ कोई मजाक कर रही हो? मुझे तो ऐसा ही प्रतीत होता है कि मैं तुम्हारे साथ एक दिन ही रहा हूँ। तब pramlocha बोली, हे ब्राह्मण, मैं आपसे झूठ कैसे बोल सकती हूँ, वो भी उस समय जब आप अपने धर्म का अनुसरण करने के लिए तत्पर होकर मुझसे पूछ रहे हैं। तब pramlocha ने इंद्र की योजना के बारे में rishi kandu को बताया कि आपकी तपस्या भंग करने के लिए मुझे यहाँ devraj indra ने भेजा है। इस प्रकार rishi kandu ने pramlocha के साथ कई सौ वर्षों तक भोग विलास किया। धन्यवाद।